नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल exam warriors में। दोस्तों, आप सब लोग जानते हैं कि मैं प्रत्येक दिन आप लोगों के लिए BPSC Bihar public service commission को लेकर के इनकी जो पीटी का प्री का एग्ज़ाम है मई फर्स्ट वीक में, उसको लेकर के मैं आप लोगों के साथ प्रत्येक दिन एक जीएस का ऐसा सेशन लेकर के आया हूँ जो कि प्रत्येक दिन आप लोगों को 50-50 प्रश्नों का संग्रह कराया जाता है। उसी का जो है आज ये पांचवा सेशन होगा, जिसमें हम लोग आज यहाँ से 201 से लेकर के 250 तक के प्रश्नों को चर्चा करेंगे। और ये सभी वैसे प्रश्न हैं जो आपको एक विशेषज्ञों के द्वारा, एक अच्छे व्यक्तियों के द्वारा, अच्छे टीचर के द्वारा तैयार किया गया प्रश्न है। उन सभी प्रश्नों पर ही मैं चर्चा करूंगा। तो ये आपको जो भी प्रश्न होगा ये आपको पीटी के फैक्ट के हिसाब से होगा, पीटी के फैक्ट को देखते हुए आपको होगा, क्योंकि ये जब जो भी प्रश्न है आप एक सभी फैक्ट वाले प्रश्न हैं, आपको एक जगह पे ये सभी को फैक्ट को इकट्ठा करके आप लोगों को दिया जा रहा है ताकि आप कम से कम समय में और कहीं भी आसानी से इसको रिवीजन कर सकते हैं, तैयारी कर सकते हैं। और एक चीज़ और मैं बताना चाहूँगा कि आप लोग हमारे चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर भी करें। अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लगता है तो आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और उन्हें भी बोलें कि आप भी इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपके कोई भी नोटिफिकेशन आसानी से मिल सके। तो आइए हम देखेंगे आज 201 से 250, 250 तक के प्रश्नों को हम देखेंगे, जो कि ये खास करके बिहार के लेकर के, ये क्या बोल रहे हैं, बिहार संबंधी जितने भी आपको प्रश्न पूछे जाते हैं, आपको 30 प्रश्न से 35 प्रश्न, कम से कम तो आपको पच्चीस, पच्चीस से 30 प्रश्न आपको बिहार से स्पेशल पूछा जाता है, जो कि आप ये इसकी मात्रा काफ़ी महत्वपूर्ण है। आप किसी भी पार्ट को नहीं छोड़ के चल सकते हैं, क्योंकि 25 से 30 प्रश्न जो है आपके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न होते हैं, तो इसको इग्नोर नहीं कर सकते हैं। तो आइए हम देखते हैं, अब प्रश्नों की ओर चलेंगे। बेगूसराय के खोदाबंदपुर में किसकी पहल पर वर्मी कंपोस्ट की इकाई लगाई गई है? तो डॉक्टर आर के सोहन। ठीक है, ये हालांकि प्रश्न आपको पुराना हो चुका है, उस समय का Current Affairs का प्रश्न था, इसलिए प्रश्न इसमें दिया गया है। ये आपके लिए अभी इससे कोई भी प्रश्न नहीं पूछे जाएंगे। अभी आपके लिए बिहार से करंट की बात करें तो बिहार में भी सात निश्चय, ठीक है, सात निश्चय 2.0 जो चालू किया गया, स्टार्ट किया, इसमें कौन-कौन सी योजनाओं को शामिल किया है, किस योजनाओं को 7.1 से हटा, सात निश्चय से 1 से हटा करके इसमें नए योजना को जोड़ा गया है, वो सब प्रश्न आपके लिए पूछे जाएंगे। राष्ट्रीय आंदोलन के दौरान बलदेव प्रसाद ने महाधिवक्ता के पद से कब त्यागपत्र दिया था? तो 1942 भारत छोड़ो आंदोलन के समय आपको महाधिवक्ता के पद से इन्होंने क्या कर दिया था, इस्तीफा दे दिया था।
सितंबर 2015 में बिहार में सबसे कम ऋण जमा अनुपात वाला जिला, ठीक है, ये भी प्रश्न आपको Current Affairs से है। आगे देखेंगे, ब्राह्योनी पहाड़ी कहाँ स्थित है? ये आपको कहाँ है? आपको बिहार के गया जिले में स्थित है। तो अब ये फैक्ट है, आप रट जाइए। ब्राह्योनी पहाड़ी कहाँ स्थित है? तो आपको गया जिले में स्थित है। मौर्य वंश का अंतिम शासक कौन था? मौर्य वंश का अंतिम शासक था आपको बृहद्रथ था। कौन था? बृहद्रथ था। कर्नाट वंश का संस्थापक कौन था? कर्नाट वंश का संस्थापक बहुत सारी परीक्षा में पूछा जा चुका है कि कर्नाट वंश का संस्थापक कौन था? तो नान्य देव था। नान्य देव जो है किस वंश का था? कर्नाट वंश का संस्थापक था। 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार में अनुसूचित जनजाति की जनसंख्या कितनी प्रतिशत है? तो जनजाति एसटी की बात कर रहा है, ठीक है, एसटी शेड्यूल ट्रायल का बात कर रहा है। तो हम लोग जो है अभी भी हमें कोई भी एग्जाम देना होगा तो हम अभी भी 2011 की जनसंख्या को ही पढ़ करके जाएंगे, क्योंकि हम सब लोग जानते हैं कि प्रत्येक 10 वर्षों पर भारत की जनगणना कराई जाती है। लेकिन इस बार जो है कोविड के कारण 2021 में जो जनगणना होना था वो जनगणना को स्थगित कर दिया गया है और अब ये जनगणना इस बार नहीं कराई जाएगी। और अब ये जनगणना एक ही बार क्या कब होगी? 2031 में होगी। तो हमें नई डाटा कब मिलेंगे? 2031 में, उसके बाद ही हमको पढ़ना होगा। तो अभी हम क्या पढ़ेंगे? फिर 10 साल अब 2011 की जनगणना के ही अनुसार आपको प्रश्न पूछे जाएंगे और उसी के अनुसार हम देखेंगे। तो बिहार में अनुसूचित जनजाति जनसंख्या कितना है? 0.9 प्रतिशत, यानी एक प्रतिशत से भी कम। बिहार के जो जब झारखंड एक में था तो बिहार में काफ़ी जनसंख्या थी आदिवासियों की, एसटी की, लेकिन अब जो है बिहार से झारखंड हटने के बाद जो है झारखंड में क्या हो गया, ज़्यादातर आदिवासी क्षेत्र झारखंड में चले गए। इसके कारण बिहार की जनसंख्या काफ़ी कम हो गई जहाँ की अनुसूचित जनजाति हैं। ठीक है, ये जो हम करंट के प्रश्न को नहीं देखेंगे। कृषि, पशुपालन, व्यापार, वाणिज्य आदि को सम्मिलित रूप से कौटिल्य के अर्थशास्त्र में क्या कहा गया है? तो यहाँ इसको कहा गया है वार्ता कहा गया है। कंक्रीट बांध हनुमान नगर जो कि कहाँ पे है? नेपाल में है, बिहार के सीमा पर स्थित है। इसकी लंबाई कितनी है? आपको 1140 मीटर। ये लंबाई आपके लिए महत्वपूर्ण नहीं होगा, बस याद रखना है। कंक्रीट बांध हनुमान नगर जो है कहाँ पर स्थित है? तो नेपाल में स्थित है, जो किसके साथ सीमा बनाती है? तो बिहार राज्य के साथ सीमा बनाती है। ककोलत ककोलत मेला बिहार में कहाँ आयोजित होती है? ककोलत मेला या यहीं पे एक है ककोलत जलप्रपात, वो भी कहाँ है? नवादा में ही स्थित है।
बिहार में सर्वाधिक शाखा किस बैंक की है? तो सर्वाधिक शाखा जो है भारतीय स्टेट बैंक की है। बिहार में सर्वाधिक ब्रांच किस बैंक की है? तो भारतीय स्टेट बैंक एसबीआई की है, जिसकी स्थापना कब किया गया था? तो 1955 में आपको एसबीआई की स्थापना की जाती है। कर्मनाशा नदी गंगा में किस स्थान पर मिलती है? तो कर्मनाशा जो है आपको कहाँ मिलती है? चौसा के निकट उत्तर में। ठीक है, चौसा कहाँ पे है? आपको बक्सर के पास है। वहीं पे आपको कर्मनाशा नदी कहाँ से? कैमूर के क्षेत्र से निकल के, कैमूर की पहाड़ी से निकल करके आपको चौसा के मैदान में मिल जाती है। बड़गांव जो राजगीर से 11 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है, जहां प्राचीन नालंदा महाविद्यालय का अवशेष मिला है, की खोज किसके द्वारा किया गया है? तो कनिंघम के द्वारा किया गया है। किसके द्वारा? कनिंघम के द्वारा किया गया है। बिहार में कितने क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक हैं? बिहार में कितने क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक हैं? तो बिहार में तीन क्षेत्रीय ग्रामीण बैंक हैं। देखेंगे उत्तर उत्तर बिहार ग्रामीण बैंक, दक्षिण बिहार ग्रामीण बैंक, इस तरह से करके जो है कितने हैं? तीन ग्रामीण बैंक बिहार में कार्यरत हैं। अगला प्रश्न देखेंगे, कलिंग युद्ध अशोक के शासनकाल के वो किस किस वर्ष लड़ा गया था? तो आठवें वर्ष। कलिंग जब अशोक ने राजा बना था उसके आठवें वर्ष जो है कलिंग का युद्ध लड़ा गया। और कलिंग का युद्ध कब हुआ? दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में हुआ, जिसमें बहुत सारे लोगों की जान गई, बहुत सारे लोगों की रक्त खून बहा। इसी कलिंग युद्ध का उल्लेख अशोक ने अपने शिलालेख के तेरहवें शिलालेख में किया है। और इसी युद्ध के बाद अशोक ने यह जो है अशोक ने यह जो है धारण किया कि मैं अब इसके बाद कोई भी युद्ध नहीं लड़ूंगा जिससे व्यक्तियों की, लोगों की जो जनता है उनकी जान खतरे में जाए। मौर्य काल में राज्य की ओर से सिंचाई का प्रबंधन करना क्या कहलाता था? तो राज्य मौर्य काल में जो है राज्य के सिंचाई के लिए प्रबंधन करना क्या कहलाता था? सेतु बंध कहलाता था। सेतु मतलब क्या होता है? पुल होता है, ये संस्कृत वर्ड है। और सेतु को बंद करके, बांध करके उसको क्या किया जाता था? एक सिंचाई के तौर पर उसकी पानी को एक दूसरे क्षेत्र में विस्तारित किया जाता था। कीर्तिलता किसकी रचना है? तो विद्यापति की ये रचना है। करो या मरो का संबंध किस आंदोलन से है? तो भारत छोड़ो आंदोलन 9 अगस्त 1942, जो कि आपको कहाँ से किया गया था? मुंबई से किया गया था। तो इस आंदोलन का मुख्य नारा था करो या मरो, जो कि महात्मा गांधी के द्वारा दिया गया था। कांस्य प्रतिमाओं प्रतिमाओं के निर्माण की पाल शैली के विकास में किस कलाकार के महत्वपूर्ण योगदान रहा है? तो यह किसका है? धीमन और उसके पुत्र बिठपाल का। ठीक है, धीमन और बिठपाल का सबसे ज़्यादा पाल शैली में या पाल कला में इनका योगदान रहा है, महत्वपूर्ण योगदान रहा है।
मौर्य काल में जंगली सेना को क्या कहा जाता था? मौर्य काल में जो जंगली से जंगली सेना थी, मीन्स जो जंगल में सेना काम करती थी, उसको क्या कहा जाता था? तो अटावी बल कहा जाता था। ठीक है, कौन सा? अटावी बल कहा जाता था, जो कि मुख्य कार्य इनको जंगलों की सुरक्षा प्रदान करना होता था। कांवर झील का निर्माण किस नदी के विसर्पण से हुआ है? कांवर झील झील कहाँ है? आपको बेगूसराय में है। कांवर झील कहाँ है? बेगू बेगूसराय में है, जो कि कहाँ है, किस नदी पे है? तो आपको गंडक नदी के नाम से, गंडक नदी के कारण इनका निर्माण होता है। कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की पहली बैठक पटना में हुई थी, वह किस वर्ष हुई थी? तो उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में। कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी की स्थापना भी कब हुआ? उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में हुआ। और पटना में इसकी बैठक भी कब हुई? उन्नीस सौ चौंतीस ईस्वी में ही की गई। बुद्ध का अंतिम वाक्य क्या था? अपदीपो भव। ठीक है, मीन्स दुख, अपदीपो भव मतलब क्या होता है? जो दुख सुख से जो है मृत्यु को क्या करता है? निर्वाण प्राप्त कर लेता है, उससे जो है छूट पा लेता है, उससे जो है मुक्ति पा लेता है, उसी को कहा गया अपदीपो भव। काशी का राज्यपाल शिशुनाग कब मगध का राज राजा बना था? तो कब बना था? 412 ईसा पूर्व में। मौर्य काल में भू राजस्व को क्या कहा जाता था? तो मौर्य काल में जो भूमि पर राजस्व लिया जाता था, तो टैक्स लिया जाता था, उसको कहा जाता था क्षेत्रक। क्या कहा जाता था? क्षेत्रक कहा जाता था। अगर ये वीडियो आप लोगों को अच्छा लग रहा है, पसंद आ रहा है, तो आप इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें तथा अपने ग्रुप में अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग इस वीडियो को देख सकें और अपनी तैयारी को मजबूत कर सकें। कांवर झील बल अवस्थित है। कांवर झील बल कहाँ है? आपको बेगूसराय में स्थित है। जिला की बात करेगा तो कहाँ पे है? बेगूसराय में स्थित है, जबकि क्षेत्र है एक आपको मझौल। कोई विधेयक दोनों सदन में पास हो जाने के बाद किसके द्वारा उस विधेयक पर हस्ताक्षर कर राज्यपाल के पास भेजा जाता है? तो जैसे ही दोनों सदन से, जैसे राज्य की बात करते हैं तो राज्य में भी दो सदन होते हैं, एक होता है विधानसभा, एक विधान परिषद। प्रत्येक राज्यों में विधान परिषद नहीं होती है, लेकिन बिहार में विधान परिषद है और बिहार में विधान परिषद सीटों की संख्या कितनी है? सेवेंटी फाइव, पचहत्तर है। तो उसके बाद कहाँ भेजा जाता है? विधानसभा अध्यक्ष के पास भेजा जाता है। कौटिल्य का अर्थशास्त्र कितने अधिकरणों में विभाजित है? यहाँ पे अधिकरण है तो अधिकरण है कितना? पंद्रह, जबकि प्रकरण रहेगा तो प्रकरण कितना है? एक सौ अस्सी। पंद्रह अधिकरणों में एक सौ अस्सी प्रकरणों में कौटिल्य का अर्थशास्त्र विभक्त है।
आगे देखें, कौटिल्य के अर्थशास्त्र में किस पहलू पर प्रकाश डाला गया है? तो ये आपको राजनीति से संबंधित है। बुद्ध की मृत्यु अस्सी वर्ष की अवस्था में कब हुई? बुद्ध की मृत्यु चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में कुशीनगर देवरिया उत्तर प्रदेश में चुंद द्वारा अर्पित, चुंद ये कौन था? सोनार था, उसके द्वारा अर्पित, उसके द्वारा खिलाया गया भोजन के जो कि सुअर का मांस बोला जाता है कि सुअर के मांस को खिलाया गया बुद्ध को, उसी के कारण उनके पेट में विकार उत्पन्न हुआ और अंततः उनकी मृत्यु हो गई। कौशाम्बी तथा प्रयाग के स्तंभों में अशोक के किस रानी का पर द्वारा दान किए जाने का उल्लेख किया जाता है? तो अशोक का रानी कौन थी? करुवाकी थी, उन्हीं के जो है दान किए जाने का उल्लेख उसमें किया गया है। अजातशत्रु ने अपने किस मंत्री के सहयोग से वज्जी संघ में फूट डाल दी? तो ये था, इसका था मंत्री कौन था? वस्कार। मौर्य काल में चांदी के सिक्के को क्या कहा जाता था? मौर्य काल में जितने भी चांदी के सिक्के बनते थे या ढाले जाते थे उनको पन या कसारपन के नाम से जाना जाता था। कोसी परियोजना का प्रारंभ कब हुआ? तो कोसी परियोजना आपको कोसी नदी पर है और ये उन्नीस की निर्माण शुरू हुआ था उन्नीस सौ तिरपन ईस्वी में प्रथम पंचवर्षीय योजना में, क्योंकि प्रथम पंचवर्षीय योजना पूछ लिया जाता किस योजना में, तो प्रथम पंचवर्षीय योजना, प्रथम पंचवर्षीय योजना कब से कब तक चली थी? इक्यावन से छप्पन तक इस चली थी। बौद्ध संघ में शामिल होने वाली प्रथम स्त्री कौन थी? तो प्रजापति गौतमी थी, जो कि गौतम बुद्ध की, ठीक है, प्रथम शामिल होने वाली प्रथम स्त्री कौन थी? प्रजापति गौतमी। जो कोसी नदी को नेपाल में किस नाम से जाना जाता है? तो कोसी नदी को नेपाल में सप्त कोसी के नाम से जाना जाता है। कौन सा अभिलेख एकमात्र अभिलेख है जो पत्थर की पट्टियों पर खुदा हुआ है? भाब्रू शिलालेख। भाब्रू शिलालेख किस पे लिखा है? पत्थर की पट्टियों पर। पत्थर के बड़ी बड़ी जो है चौड़ी चौड़ी जो है पट्टियां हैं, ठीक है, एक पट्टी के टाइप पर है, उसी पर एक खोदा गया है भाब्रू शिलालेख। बिहार में पाए गए मौर्य अभिलेखों की लिपि क्या थी? इसमें जितने भी बिहार में मिले हैं लिपि, उसमें आपको किस लिपि का प्रयोग किया गया है? तो ब्राह्मी लिपि का प्रयोग किया गया है। कौन सी नदी कीकट और बमागधी के नाम से भी जाना जाता है? कीकट या बमागधी के नाम से जाना जाता है कौन? पुनपुन नदी, ठीक है, जो कि गंगा में आकर के सहायक के रूप में गंगा के दक्षिणी हिस्से से आकर के गंगा में मिलती है। पूछा जाता है कि पुनपुन गंगा के किस ओर से मिलती है? तो दक्षिण के सिरे से मिलती है। महासंघिक बौद्ध संप्रदाय का प्रवर्तक कौन था? तो महासंघिक बौद्ध संप्रदाय का संस्थापक कौन था? तो आपको महाकश्यप था, जो कि प्रथम बौद्ध संगीति की बात करें तो प्रथम बौद्ध संगीति गौतम बुद्ध की मृत्यु के बाद जब चार सौ तिरासी ईसा पूर्व में की जाती है राजगीर में, तो उसकी अध्यक्षता भी कौन करता है? महाकश्यप के द्वारा ही किया जाता है। बौद्धकालीन जातक कथाओं में स्वर्ण सिक्के को क्या कहा गया है? तो बौद्धकालीन जातक में स्वर्ण सिक्के को कहा गया है निष्क कहा गया है। क्या कहा गया है? निष्क कहा गया है। जबकि मौर्य काल में चांदी के सिक्के को पन या कसारपन कहा गया है।
वर्ष 2014-15 में इसको जो है कैंसिल कर दिया, Current Affairs है। महावीर के पिता का नाम क्या था? महावीर के पिता का नाम था सिद्धार्थ। मौर्य काल में सर्वप्रथम कला के क्षेत्र में किस वस्तु का व्यापक उपयोग हुआ? तो पाषाण का। मौर्य काल में सर्वप्रथम कला के क्षेत्र में वस्तु किस वस्तु का सबसे उपयोग हुआ? तो पाषाण। पाषाण मतलब क्या होता है आपको? पत्थर, ठीक है। पाषाण काल जो कि पत्थर का काल था, उसी तो इसमें सबसे ज़्यादा प्रयोग हुआ पाषाण का, यानी पत्थरों का प्रयोग हुआ। कौन सी बात बौद्ध तथा जैन धर्म में समान नहीं है? तो आत्मदमन। ये आत्मदमन जो है दोनों धर्मों में समान नहीं था। दोनों धर्म में क्या मानते थे कि कर्म करो पुनर्जन्म होगा। क्या करते थे? कर्म करो पुनर्जन्म होगा, और आगे के जो है आत्मा इस समय जो है विश्वास नहीं रखता था। 2011 की जनगणना के अनुसार बिहार में ग्रामीण एवं शहरी क्षेत्र में लिंगानुपात की दर क्या है? तो हम ग्रामीण सबसे पहले क्या देखेंगे, जनगणना के अनुसार बिहार में ग्रामीण एवं शहरी, तो ग्रामीण में कितना है? नौ सौ सत्ताईस लिंगानुपात, जबकि शहरी में है आठ सौ उनहत्तर, यानी कि शहर की स्थिति और भी जो है खराब ही होती जा रही है, क्योंकि गांव में हम देख रहे हैं कि इसकी नौ सौ सत्ताईस लिंगानुपात है, जबकि शहर में ज़्यादा पढ़े लिखे होने के कारण भी लोग क्या है, यहाँ पर लिंगानुपात बहुत ही कम है। मौर्य काल में रेशम कहाँ से मंगाई जाती थी? तो मौर्य काल में रेशम कहाँ से होती थी? चीन में होती थी। और उसी ये जो है रेशम काल का जो है बात करते हैं तो कनिष्क का जो काल ये सब के लिए जो है बहुत ही फेमस है, बहुत ही प्रचलित था। बिहार में स्थित नालंदा विश्वविद्यालय में महायान शाखा की शिक्षा विशेष रूप से दी जाती थी। महायान शाखा का संबंध किस धर्म से है? हीनयान हो या महायान हो, क्या हो? हीनयान हो या महायान हो, आपको बौद्ध धर्म से संबंधित है। यह ये पूछा जाता है कि बौद्ध धर्म हीनयान और महायान में आंशिक रूप से कब विभक्त हुआ और पूर्ण रूप से कब विभक्त हुआ। तो आंशिक रूप से आपको बौद्ध धर्म दो भागों में बट गया, द्वितीय बौद्ध संगीति में तीन सौ तिरासी ईसा पूर्व में, और चौ पूर्ण रूप से बोला जाएगा कि बौद्ध धर्म पूर्ण रूप से कब विभाजित हो गया दो भागों में, तो चौथी बौद्ध संगीति जो कि पूर्ण रूप से दो हिस्सों में बट गया। पटना उच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश कौन थे? डेविड एजरा रूबेन, ठीक है, डेविड एजरा रूबेन जो कि कहाँ थे? पटना उच्च न्यायालय के प्रथम मुख्य न्यायाधीश थे, जो कि अंग्रेज थे। पटना उच्च न्यायालय की बात करें तो इसकी स्थापना कब की जाती है? 1916 ईस्वी में इसकी स्थापना पटना में की जाती है। तो ये था आज के 50 प्रश्न जो हम लोगों ने फटाफट रिवीजन के तौर पर इसको किया। और हम लोग का टारगेट क्या है? BPSC 67, जो कि आपको मई के फर्स्ट वीक में इसका एग्ज़ाम का भी दिया गया है शेड्यूल। अब देखते हैं अगर उस एग्ज़ाम समय से ही होता है या बढ़ भी सकता है, लेकिन हम लोग को टारगेट करना है मई, ठीक है, मई को महीने को टारगेट करते हुए उससे पहले जो है आपको बिहार एसआई का एग्ज़ाम है, कब है? 24 अप्रैल को है। तो आप बिहार उससे पहले बिहार दरोगा का जिसका भी पीटी हुआ होगा उन सभी लोग लगे हुए होंगे मेंस की तैयारी में। तो सबसे पहले मैं उन सभी लोगों को भी कहूँगा कि आप सभी जो है एक साथ तैयारी करें और बिहार दरोगा को देखेंगे और बिहार BPSC को देखेंगे तो काफ़ी चेंजिंग नहीं है आपको बहुत ज़्यादा चेंजिंग नहीं है आपको किसमें सिलेबस में, क्योंकि इसमें जो BPSC में ज़्यादा कुछ बिहार स्पेशल प्रश्न पूछे जाते हैं, लेकिन बिहार एसआई में कुछ इसको ये प्रश्न को वेटेज इतना नहीं दिया जाता है, लेकिन लगभग लगभग सिलेबस दोनों का वही है। तो आप जीएस की तैयारी इस तरह से करें कि आपको दोनों एग्जाम को आराम से क्रैक कर सकें। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में। आप लोग खुश रहिए, सुरक्षित रहिए, स्वस्थ रहिए। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।